दोस्तों, सुखोई 30 एमकेआई इस समय हमारी वायुसेना का फ्रंट लाइनर फाइटर जेट है। इस समय हमारी वायुसेना के पास दो सौ बहत्तर की संख्या में सुखोई 30 एमकेआई मौजूद हैं। हमारी सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी लगातार पुरानी होती जा रही है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारी वायुसेना की तरफ से ये फैसला लिया गया था कि हम 150 के आसपास अपने सुखोई 30 एमकेआई को supersukhoi में बदलेंगे। शुरू में चौरासी की संख्या में सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट को supersukhoi में बदला जाएगा और इस प्रोग्राम की शुरुआत इसी साल होने वाली है। और अब supersukhoi upgrade program के तहत हमारी प्राइवेट कंपनी भी डीआरडीओ और एचएएल की मदद करने वाली है। इस प्रोग्राम को एचएएल की तरफ से लीड किया जाएगा और डीआरडीओ की तरफ से एचएएल की मदद की जाएगी, क्योंकि supersukhoi program के अंतर्गत डीआरडीओ की तरफ से हमारे supersukhoi program के लिए कई advance sensor, electronic warfare suite, radar warning receiver, ये सभी की सभी टेक्नोलॉजी डीआरडीओ की तरफ से supersukhoi program के लिए बनाई गई है। और एचएएल की तरफ से supersukhoi program में सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की कॉकपिट को चेंज किया जाएगा। supersukhoi program को दो फेज में डिवाइड किया गया है। पहले फेज के तहत सुखोई फाइटर जेट के एवियोनिक्स और सेंसर को चेंज किया जाएगा, जिसमें आईआरएसटी सेंसर, कॉकपिट, रडार शामिल हैं। फेज टू के तहत Su thirty MKI fighter jet के फ्लाइंग कंट्रोल को लेकर अपग्रेड किया जाएगा। यानी हमारे supersukhoi program का जो पहला फेज होने वाला है वो ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि पहले फेज के पूरा होते ही हमारे सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की जो पावर होगी वो 20 गुना तक बढ़ जाएगी। स्वदेशी हथियारों को हम ऑलरेडी अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट में लगाना शुरू कर चुके हैं और अब जो प्राइवेट कंपनी इस प्रोग्राम में शामिल होने वाली है, इन प्राइवेट कंपनियों को डीआरडीओ की तरफ से टेक्नोलॉजी दी जाएगी और इन टेक्नोलॉजी के दम पर ही हमारी प्राइवेट कंपनी हमारे supersukhoi program के लिए कई कंपोनेंट को बनाकर तैयार करेंगी। इस प्रोग्राम में हमारी प्राइवेट कंपनियों को इसलिए भी शामिल किया गया है ताकि ये इस प्रोग्राम से एक्सपीरियंस को हासिल करें और आगे चलकर हमारे एमका जैसे फाइटर जेट के लिए ये प्राइवेट कंपनी कंपोनेंट को बनाकर दे सके। इस समय हम अपने supersukhoi program में साठ हजार करोड़ रुपए खर्च करने वाले हैं, यानी हम अपने चौरासी सुखोई 30 एमकेआई को supersukhoi में बदलने के लिए साठ हजार करोड़ रुपए खर्च करने वाले हैं। हमको एक सुखोई 30 एमकेआई को अपग्रेड करने में 700 करोड़ के आसपास का खर्च आने वाला है और इसको अगर डॉलर में कन्वर्ट किया जाए तो हमको एक सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट को supersukhoi में बदलने के लिए छियासी मिलियन डॉलर खर्च करने होंगे। और ये कीमत कितनी ज्यादा है, आप केवल इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि हमको इस समय एक F thirty five fighter jet की कीमत 80 मिलियन डॉलर के आसपास पड़ती है। यानी कि हम एक सुखोई 30 एमकेआई को अपग्रेड करने में एक F thirty five fighter jet की कीमत से भी ज्यादा पैसा खर्च करने वाले हैं। supersukhoi प्रोग्राम को इस समय फास्ट अपग्रेड के तहत किया जाएगा और ये अपग्रेड प्रोग्राम इसलिए भी हम इतनी ज्यादा तेजी से कर पा रहे हैं क्योंकि हम अपने तेजस मार्क वन और तेजस मार्क टू जैसे फाइटर जेट के लिए बहुत सी टेक्नोलॉजी को डेवलप ऑलरेडी कर चुके हैं। और इस अपग्रेड प्रोग्राम के बाद जो हमारा supersukhoi फाइटर जेट होगा वो बिल्कुल ही एक नया फाइटर जेट होगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हम अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट के अंदर सात प्रतिशत तक स्वदेशी कंपोनेंट को लगा चुके होंगे। इसका फायदा हमको भविष्य में ये होगा कि हम उन देशों के भी सुखोई 30 एमकेआई को अपग्रेड कर सकेंगे जो इस समय अपने सुखोई फाइटर जेट को अपग्रेड कराना चाहते हैं, लेकिन रशिया के ऊपर प्रतिबंध लगे होने की वजह से वो देश अपने सुखोई 30 एमकेआई को अपग्रेड नहीं करा पा रहे हैं। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अपने सुखोई फाइटर जेट में इतना पैसा खर्च करना चाहिए था, या फिर आपका ये मानना है कि हमको इतनी कीमत में एक F thirty five fighter jet को ही खरीद लेना चाहिए था। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.